नमस्कार दोस्तों, एनके नौकरी क्रेकर में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको RRB NTPC 2019 के बारे में बताऊंगा दोस्तों कि किस जोन से लगातार फॉर्म भरे जा रहे हैं दोस्तों। एक सीट के लिए बताऊंगा दोस्तों, एक सीट के लिए कितने आवेदन हो रहे हैं दोस्तों। दोस्तों आज 25 तारीख है दोस्तों, आज अंतिम तारीख का इंतज़ार ना करें दोस्तों, सर्वर डाउन हो जाएगा दोस्तों, जिससे आप फॉर्म भर भी नहीं पाएंगे दोस्तों। तो इस इससे अच्छा है कि दोस्तों अभी सही समय है दोस्तों, अभी 25 मार्च है, अभी भर सकते हैं। 25 26 दो दिन भर दीजिए, दो दिन के अंदर 25 26 27 तक भी भर सकते हैं, लेकिन 31 तक इंतज़ार कीजिएगा तो सर्वर डाउन हो जाएगा, तो फिर आप भर भी नहीं पाइएगा। तो यहाँ पे हर एक जोन का बताऊंगा दोस्तों, एक एक सीट पे एक एक सीट पे कितना फाइट हो रहा है दोस्तों। तो हमारे वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं सिकंदराबाद के लिए। तो यहाँ 22 मार्च से लेके 25 मार्च तक मैं बताऊंगा दोस्तों कि कितने लगातार बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ 22 मार्च को देख सकते हैं, एक सीट के लिए एक सौ उनतीस आवेदन हुए थे और 25 मार्च को आज एक सीट के लिए 170 आवेदन हो गए हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में दोस्तों, जिसमें जिस जोन में कम आवेदन हुए थे 22 मार्च को, उस जोन में अभी ज़्यादा आवेदन हो रहे हैं दोस्तों, और जिसमें सबसे ज़्यादा आवेदन हुए थे उसमें कम आवेदन हो रहे हैं दोस्तों। तो आप भ्रम में बिल्कुल भी ना रहे दोस्तों कि किसी जोन पे हम भरेंगे जिसमें कम आवेदन हो रहे हैं तो उसमें कम कट ऑफ जाएगा दोस्तों। लास्ट में सारे जोन पे लगभग सेम ही कट ऑफ जाएगा दोस्तों, 70 के पार ही जाएगा, 70 75 80 तक कट ऑफ जाएगा दोस्तों। सब में दो, दो मार्च तीन मार्च का ही फर्क रहेगा दोस्तों। इसलिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो अच्छे से तैयारी कीजिए, आप 70 पार ला सकते हैं, तभी आपको सिलेक्शन मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे आगे देख सकते हैं कोलकाता, कोलकाता में 22 मार्च को एक सीट के लिए 135 आवेदन हुए और 25 मार्च को एक सीट के लिए 173 आवेदन हुए। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि अभी कोलकाता में कम आवेदन हुआ था। यहाँ पे मैं सबसे कम जोन का ही बता रहा हूँ, सबसे कम जोन से स्टार्ट किया हूँ, उसके धीरे धीरे बढ़ते जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अगला देख सकते हैं चेन्नई, चेन्नई में 22 मार्च को एक सीट के लिए 140 आवेदन हुआ था और 25 मार्च को एक सीट के लिए 181 आवेदन हो गया। पिछले देख सकते हैं कोलकाता में एक सीट के लिए 135 और यहाँ पे देखिए चेन्नई में 140 आवेदन हुआ था 22 मार्च को, यानी बढ़ता जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मुंबई, मुंबई में 22 मार्च को 143 आवेदन हुआ था एक सीट के लिए और 25 मार्च को एक सीट के लिए 176 आवेदन हुआ है। अब यहाँ पे देख सकते हैं रांची, रांची में 22 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ इकहत्तर आवेदन, एक सौ इकसठ आवेदन हुआ है और 25 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ चौरासी आवेदन हुआ है। अब यहाँ पे इलाहाबाद के लिए देख सकते हैं, इलाहाबाद के लिए यहाँ 22 मार्च को एक सीट के लिए 178 आवेदन हुआ है और 25 मार्च को एक सीट के लिए 186 आवेदन हुआ है। तो इलाहाबाद में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है दोस्तों, 4099 वैकेंसी है और यहाँ पे लगभग करीब 9 लाख आवेदन हो चुके हैं दोस्तों। क्यों ज़्यादा वैकेंसी है इसलिए ज़्यादा आवेदन हो रहे हैं और ये ईस्ट में पड़ता है और यूपी का मतलब एक ही जोन है, इसलिए इतना सारे आवेदन होते हैं यहाँ पे। यहाँ पे सबसे ज़्यादा आवेदन होते थे, डेंजर जोन माना जाता है, लेकिन अभी कम आवेदन हो रहे हैं डेंजर जोन की वजह से। अभी सबसे ज़्यादा सिलीगुड़ी, मालदा वगैरह में आवेदन कर रहे हैं, क्योंकि पिछले बार वहाँ कम कटअप गया था, इस भरम में लोग सबसे ज़्यादा आवेदन कर रहे हैं। आप यहाँ पे बेंगलोर में देख सकते हैं 22 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ सड़सठ आवेदन हुए हैं और 25 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ नवासी आवेदन हो चुके हैं। धीरे धीरे बढ़ता ही जाएगा। और यहाँ अजमेर में देख सकते हैं 22 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ बिरासी आवेदन हुए हैं और बाईस पच्चीस मार्च को एक सीट के लिए एक सौ नवासी आवेदन हुए हैं। दोस्तों यहाँ कम बढ़ा है क्योंकि यहाँ पहले ही ज़्यादा आवेदन हो गए हैं। फिर यहाँ पे गोरखपुर के लिए देख सकते हैं 22 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ नब्बे आवेदन हुए और 25 मार्च को एक सीट के लिए एक सौ संतानवे आवेदन हुए हैं। दोस्तों मैं एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ कि किसी भी जोन का कटअप वैकेंसी की वैकेंसी वाइज नहीं होता है दोस्तों। कटअप निर्भर करता है वहाँ कितने लोग आवेदन कर रहे हैं, किस जोन में कितने लोग आवेदन कर रहे हैं। जिस जोन में सबसे कम आवेदन होगा उसी जोन का सबसे कम कटअप होगा और जिस जोन में सबसे ज़्यादा आवेदन होगा उस जोन का चाहे वैकेंसी कम हो चाहे ज़्यादा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कटअप हाई ही जाएगा। तो इस बार तो सब जगह कटअप हाई जाएगा क्योंकि सारे जगह बहुत ज़्यादा आवेदन हो रहे हैं। यहाँ पे चंडीगढ़ में देख सकते हैं 22 मार्च को एक सीट के लिए 211 आवेदन हुए हैं और 25 मार्च को एक सीट के लिए 217 आवेदन हुए हैं। फिर यहाँ त्रिवेंद्रम यानी तिरुवनंतपुरम भी बोल सकते हैं, यहाँ पे 22 मार्च को एक सीट के लिए 226 आवेदन हुए हैं और 25 मार्च को एक सीट के लिए 236 आवेदन हुए हैं। फिर यहाँ पे बिलासपुर में देख सकते हैं 22 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ तैंतालीस आवेदन हुए हैं और 25 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ छियालीस आवेदन। यहाँ पे तीन ही आवेदन बढ़े हैं दोस्तों एक सीट के लिए, तो यहाँ पे ज़्यादा अब नहीं बढ़ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं भोपाल में एक सीट के लिए 22 मार्च को दो सौ अंठावन आवेदन हुए हैं, पच्चीस मार्च को एक सीट के लिए दो सौ इकसठ आवेदन हुए। लोगों को पता चल गया है कि इस जोन में मतलब ज़्यादा आवेदन हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पे लोग कम अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं ये सब एक्यूरेट डाटा है दोस्तों। किसी दूसरे वीडियो में आपको थोड़ा आगे पीछे दिख सकता है दोस्तों, तो उसमें भरम में ना रहिए। जैसे यहाँ पे 22 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ इकसठ आवेदन हुए हैं, तो किसी वीडियो में आपको दो सौ अंठावन, दो सौ साठ ऐसे भी मिल सकता है दोस्तों। एक दो डाटा आगे पीछे हो सकता है। यहाँ पे 25 मार्च को देख सकते हैं एक सीट के लिए दो सौ चौंसठ आवेदन हुए हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अगला में गुवाहाटी में, गुवाहाटी के लिए 22 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ छिहत्तर आवेदन हुए हैं और 25 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ अठहत्तर आवेदन हुए हैं दोस्तों। ये दोस्तों 80% लगभग करेक्ट डाटा है दोस्तों, सही डाटा है। 20% मैं रिस्क नहीं ले सकता हूँ, 80% करेक्ट डाटा है क्योंकि मैं ये आ, मेरे मतलब एक जोन है मुंबई जोन में, मेरे अंकल, मेरे दोस्त का अंकल वहाँ पे काम करते हैं, तो उन्हीं से मैं पता करता हूँ और वेबसाइट सर्वर वगैरह से भी पता चलता है, साइबर कैफ़े से भी पता करता हूँ, गूगल वगैरह सब जगह से पता करता हूँ, तब जाके RESERCH करता हूँ पूरा, तब जाके यहाँ वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, ऐसे ही नहीं बना देता हूँ।
बहुत मेहनत करना पड़ता है दोस्तों, इसलिए मैं बोलता हूँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे टाइम टू टाइम इस प्रकार का रेगुलर वीडियो आपको मिलता रहेगा दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपको मिलता रहेगा, कभी भी मिस नहीं होगा। यहाँ पे अगला देख सकते हैं मुजफ्फर जोन। मुजफ्फर में 22 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ पचासी आवेदन हुआ है और 25 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ सत्तासी आवेदन हुआ है। फिर आगे देख सकते हैं भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में 22 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ अट्ठासी आवेदन हुआ है और 25 मार्च को एक सीट के लिए दो सौ चौरानवे आवेदन हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पटना। पटना 22 मार्च को एक सीट के लिए 304 आवेदन हुआ है और 25 मार्च को एक सीट के लिए 306 आवेदन हुआ है। दो ही बढ़ा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा आवेदन हो गए हैं। पटना में बहुत ज़्यादा आवेदन हमेशा से होता आया है, क्योंकि पटना, इलाहाबाद, कोलकाता यहाँ पे कंपटीशन वाले लड़के बहुत ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन वाले लड़के होते हैं, इसलिए कटअप भी बहुत ज़्यादा जाता है यहाँ पे। यहाँ पे आपको पता चलेगा कि यहीं से लोग I S, U P S C का तैयारी करते हैं, S S C, C G L वगैरह की तैयारी करके निकाल लेते हैं, क्योंकि इन लोगों में पढ़ने की बहुत ज़्यादा क्षमता होती है, इसलिए इतना कट ऑफ हाई जाता है यहाँ पे। अब और जैसे साउथ का बोलते हैं तो साउथ में लोग बहुत ज़्यादा जॉब करते हैं, प्राइवेट जॉब, तो वो लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते, इसलिए उधर कट ऑफ कम जाता है। यहाँ ईस्ट हो गया और वेस्ट हो गया और नॉर्थ, इधर बहुत ज़्यादा मतलब कट ऑफ जाता है। सबसे ज़्यादा कट ऑफ ईस्ट में जाता है दोस्तों, और सबसे कम कट ऑफ साउथ में जाता है, उसके बाद वेस्ट में जाता है। उसके बाद आगे अहमदाबाद में देख सकते हैं, अहमदाबाद में 22 मार्च को एक सीट के लिए तीन सौ निन्यानवे आवेदन हुए और 25 मार्च को एक सीट के लिए 403 आवेदन। इधर मुंबई, मुंबई वाले भी आवेदन करते हैं दोस्तों, इधर दिल्ली वाले भी आवेदन करते हैं, हरियाणा वाले भी आवेदन करते हैं, क्योंकि उधर राजस्थान वाले भी आवेदन करते हैं, क्योंकि इधर सामने पड़ता है। और यहाँ पे सिलीगुड़ी में देख सकते हैं एक सीट के लिए चार सौ चौंसठ आवेदन हुए हैं और 25 मार्च को एक सीट के लिए चार सौ पैंसठ आवेदन हुए हैं दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा आवेदन हुए हैं। और मालदा जोन में भी बहुत ज़्यादा आवेदन हुए हैं। मालदा जोन में लगभग आपका दो सौ इकसठ आवेदन हुए थे 22 मार्च को, और 25 मार्च को लगभग आपको दो सौ पैंसठ आवेदन हो चुके हैं, उसमें दो सौ अढ़ाई सौ के करीब है दोस्तों मालदा में, क्योंकि पिछले बार इन दोनों जोन में बहुत कम कटअप गया था। OBC, general, ST, SC किसी भी कैटेगरी की बात करें कम गया था, इसलिए यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा अप्लाई कर दिए हैं। अब ज़्यादा अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि पहले से इतना ज़्यादा अप्लाई कर दिया, आप खुद नहीं अप्लाई करना चाहेंगे। अब दोस्तों किस पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट होगा और किस पोस्ट के लिए साइको टेस्ट होगा, ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है लोगों के मन में। लोग तो फॉर्म भर दिए हैं लेकिन सबको पता नहीं है कि किस पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट होगा और किसके लिए साइको टेस्ट होगा। तो ये इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए दोस्तों। मैं नेक्स्ट वीडियो में उसी का वीडियो बनाने वाला हूँ कि किसके लिए टाइपिंग टेस्ट होगा और किसके लिए साइको टेस्ट होगा दोस्तों। और यहाँ पे मैं मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में बताया हूँ, सिलेक्शन प्रोसेस के भी बारे में बताया हूँ, उसके लिए भी सेपरेट वीडियो बनाया हूँ दोस्तों। तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में वीडियो, चैनल के प्लेलिस्ट में विजिट करके यहाँ जाके देख सकते हैं दोस्तों।